गाइस आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं इंसर्शन के बारे में। अगर आप लोगों को नहीं मालूम तो हम लोगों ने बड़े डिटेल में बात करी थी किस चीज़ के बारे में, हमने यहाँ पर एरे कुछ ऑपरेशंस के बारे में बड़े डिटेल में बात करी थी। और यहाँ पर मैं क्या करूँगा कि ये जो मैंने आप लोगों को एरे के ऑपरेशंस की पीडीएफ दी है, I hope कि आप लोगों ने एक्सेस कर ली होगी। अब जैसे ही मैंने आप लोगों को पहले पिछले वीडियो में बताया था कि जो ट्रैवर्सल होता है एरे का वो मैं नहीं बताऊँगा, मैं आप लोगों को डायरेक्टली इंसर्शन डॉट सी नाम से एक फ़ाइल बना कर दूंगा जिसके अंदर मैं आप लोगों को इंसर्शन पर बताऊंगा। और यहाँ पर मैं वीडियो का नंबर डाल देता हूँ। मैं ज़रा वीडियो का नंबर डालना पसंद करता हूँ क्योंकि उससे क्या होता है, क्लैरिटी आती है कि कौन से वीडियो में मैंने कराया था। तो ये वीडियो नंबर टेन है, तो मैं इसका नाम रिनेम करके वन ज़ीरो अंडरस्कोर करूँगा। आपको ये करने की ज़रूरत नहीं है, मैं इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि आप लोगों को मुझे ये कोड प्रोवाइड करना होता है। एक बॉयलर प्लेट टेम्पलेट इसके अंदर डालूंगा। मान लो हमारे पास ये एरे है, ठीक है, मान लो मेरा एक एरे है इंट ए आर आर हंड्रेड, ठीक है। तो मैंने क्या किया, मैंने कहा अपने कंपाइलर भैया से कि कंपाइलर भैया मुझे सौ इंटीजर्स को स्टोर करने का एक एरे चाहिए, ठीक है। तो मैंने कंपाइलर भैया ने कहा यार चलो ठीक है, तुमको चाहिए तो ले लो यार, तुमसे बढ़ के थोड़ी है। तो क्या हुआ कि जब मैंने ऐसा किया तो यहाँ पर मेरे पास रिज़र्व हो गई जगह सौ एलिमेंट्स की, ठीक है। अब मैं यहाँ पर क्या कर सकता हूँ, मैं यहाँ पर कुछ इस तरह से कह सकता हूँ कि भाई जो मेरा ए आर आर ज़ीरो है, ए आर आर वन है, ए आर आर टू है, उनकी वैल्यूज़ यहाँ पर जो है वो मैं डाल सकता हूँ। तो मैं कुछ इस तरह से इस चीज़ को सी में लिख सकता हूँ। मैं कह सकता हूँ वन टू सिक्स और सेवेंटी एट। मान लो मैंने कुछ इस तरह से किया। अब मैं एक काम करूँगा, ये जो एरे बना है इसको मैं डिस्प्ले कराने का एक फंक्शन लिखूंगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, लिखूंगा वॉइड डिस्प्ले। अब जैसे कि मैंने आप लोगों को पहले बताया था कि मैं आप लोगों को ट्रैवर्सल बिल्कुल भी नहीं बताऊंगा। अगर आप चाहते हो कि मैं आप लोगों को कुछ इस तरह से ट्रैवर्सल बताऊं कि भाई एक एड्रेस ले लेता है ये और इसके अंदर यहाँ पर चार एलिमेंट्स हैं और यहाँ पर फिर एक फॉर लूप लगता है जिसमें कि मैं int I is equal to zero I less than equal to N यहाँ पर लिख सकता हूँ और यहाँ पर मैं जो है इंट ए आर आर कुछ इस तरह से लिख सकता हूँ, इंट एन लिख सकता हूँ और उसके बाद यहाँ पर मैं प्रिंट एफ जो है percentage D back slash N करने के बाद यहाँ पर ए आर आर आई कर सकता हूँ। तो यार ये बातें मैंने आप लोगों को ऑलरेडी बता दी हैं, इसलिए ये मैं बिल्कुल भी नहीं बताऊँगा आप लोगों को कि किस तरह से डिस्प्ले किया जाता है एरे के एलिमेंट्स को। अब आप में से कई लोग कहोगे कि यार ये मतलब बता दो, नहीं यार मैं नहीं बताऊंगा क्योंकि आप लोगों को ऑलरेडी मैंने C लैंग्वेज का एक पूरा वीडियो बना के दिया है। तो ये जो चीज़ें ये आप लोगों को मेरे C लैंग्वेज वाले वीडियो से आती हैं कि किस तरह से हम लोग एक एरे को डिस्प्ले कर सकते हैं। अब इस प्रोग्राम को जब मैं रन करूँगा यहाँ पर तो आप लोग देखो ये जो एरे के एलिमेंट्स हैं वो प्रिंट हो गए, नो सरप्राइजेस व्हाटसोएवर, ठीक है, क्योंकि चार एलिमेंट मैं यहाँ पर यूज़ कर रहा था, ठीक है। सो I hope कि आप लोगों को ये चीज़ जो है समझ में आ गई होगी। अब यहाँ पर ये डिस्प्ले जो मैंने बनाया है, अगर मैं इसमें बैकस्लैश एन ना दे के कुछ तरह, एक तरह से स्पेस दे दूं और एक बैकस्लैश एन जो है जब सारे एलिमेंट्स प्रिंट हो जाते हैं तब दूं, वो एक तरीका हो सकता है एरे के एलिमेंट्स को प्रिंट करने का। बट ये डेटा स्ट्रक्चर्स का कोर्स है यार, यहाँ पर मैं एरे के एलिमेंट्स प्रिंट करना नहीं बताना चाहता। और इसी चीज़ को जो हमने डिस्प्ले में किया, ये ट्रैवर्सल हमने किया, यानी कि सारे एलिमेंट्स को हमने क्या किया, एक बार विजिट किया, तो ये ट्रैवर्सल था एरे का, ठीक है। तो ट्रैवर्सल भी यहाँ पर हो गया हमारे एरे का। मैंने ये बोला कि यार मैं ये बताकर टाइम वेस्ट नहीं करूँगा और मैंने ट्रैवर्सल भी करा दिया आपका। तो यहाँ पर हम लोग अब क्या करेंगे, मेन काम करेंगे जो है इंसर्शन, ठीक है। देखो एरे आपको पता, डिस्प्ले कैसे कराते हैं एलिमेंट्स वो आपको मालूम। अब यहाँ पर मैंने ये जो सिंटेक्स लिखा है इससे घबरा मत जाना, आपको कि यहाँ सौ लिखा है अंदर और यहाँ पे चार एलिमेंट लिखे हुए हैं। तो यार ये मैंने इसलिए किया है क्योंकि मैं अपने सौ एलिमेंट्स में से सिर्फ चार एलिमेंट्स को यहाँ पर यूज़ करना चाहता हूँ, ठीक है। इसीलिए मैंने इसको कुछ इस तरह से लिखा है। मैं चाहूँ अगर तो इसमें बाद में फ्यूचर में और एलिमेंट्स भी ऐड कर सकता हूँ, ठीक है। सो ये मैंने किया। अब यहाँ पर मैं क्या करूँगा, एक इंसर्शन का फंक्शन बनाऊंगा, ठीक है। तो वो क्या होगा, जो मेरा इंसर्शन का फंक्शन होगा, मैं यहाँ पर कुछ इस तरह से लिख देता हूँ कि भाई इंसर्ट कर दो इस ए आर आर में, और मैं ये ए आर आर को पास करूँगा बाय एड्रेस, ठीक है। कैसे पास करूँगा, बाय एड्रेस पास करूँगा। मैं यहाँ पर एक काम करता हूँ, एक int size is equal to four बना लेता हूँ, जो कि ये दर्शाता है कि इस एलिमेंट के चार एलिमेंट्स यूज़ कर रहे हैं हम लोग, और यहाँ पर सौ एलिमेंट्स को स्टोर करने की इसमें क्षमता है, यानी कि सौ लीटर का टैंकर है और चार लीटर पानी उसमें भरा हुआ है, यानी कि उसमें छियानवे लीटर पानी और आने की गुंजाइश है। अब यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे कि लिख दूंगा मैं यहाँ पर सॉर्टेड इंसर्शन, ठीक है। तो यहाँ पर मैं सॉर्टेड इंसर्शन नाम से एक फंक्शन बनाऊंगा, और इस सॉर्टेड इंसर्शन को मुझे क्या क्या देना पड़ेगा यार, एक तो एरे पास करना पड़ेगा मुझे, फिर उसके बाद आ, क्या मैं पास करना चाहता हूँ वो देना पड़ेगा, लेकिन उससे पहले मुझे साइज़ देना पड़ेगा, फिर इंट एलिमेंट मुझे यहाँ पर देना पड़ेगा, और मैं यहाँ पर सिर्फ एलिमेंट लिखता हूँ। मान लो यहाँ पर एलिमेंट टू बी इंसर्टेड मान लो 45 है, मैं 45 इंसर्ट करना चाहता हूँ एरे के अंदर, ठीक है। सो मैं यहाँ पर लिखूँगा एलिमेंट जो भी आप इंसर्ट करना चाहते हैं, और इसके बाद यहाँ पर मैं क्या दूंगा, कैपेसिटी क्या है एरे की, क्योंकि यार कैपेसिटी भी जानना ज़रूरी है उस फंक्शन के लिए। मैं एक काम करता हूँ, उसको थोड़ा सा कॉम्पैक्ट बनाने के लिए प्रोग्राम को यहाँ पर कुछ इस तरह से लिख देता हूँ, ठीक है। सो इससे क्या होगा कि int size is equal to four हो गया, element is equal to forty five हो गया, ये जो कैपेसिटी है हमारी एरे की कैपेसिटी वो यहाँ पर कितनी है, सौ है, तो यहाँ पर मैं सौ लिख दूंगा डायरेक्टली, तो मैं सौ डायरेक्टली सेंड कर दूंगा या तो, नहीं तो मैं capacity is equal to hundred भी लिख सकता हूँ। तो यहाँ पर मैंने सौ का एरे बनाया, सौ साइज़ का एरे बनाया, और ये सारी चीज़ें जो है मैंने यहाँ पर पास कर दी हैं, ठीक है। सो अगर मैं एक सॉर्टेड एरे में इंसर्शन करना चाहता हूँ एट एन इंडेक्स, ठीक है, तो इसको मैं सॉर्टेड इंड ना बोल के एक इंड इंसर्शन कह देता हूँ, यानी कि एक इंडेक्स में मैं इंसर्शन करना चाहता हूँ कि भाई एक इंडेक्स पर एट अ गिवन इंडेक्स मैं यहाँ पर इंसर्शन करना चाहता हूँ, और मैं यहाँ पर क्या करूँगा, वो इंडेक्स भी ले लूँगा, ठीक है। और मान लो मैं इंडेक्स जो है जहाँ पर इंसर्ट करना चाहता हूँ वो है मेरी क्या, मान लो वो थ्री है, मैं चाहता हूँ कि इंडेक्स नंबर थ्री पर मैं इंसर्ट करूँ, ठीक है। तो एक डिस्प्ले फंक्शन मैंने लिखा हुआ है और मैंने एरे को इंसर्शन से पहले प्रिंट किया। फिर उसके बाद मैं ये इंट इंसर्शन वाला जो ये मेरा फंक्शन है जो कि मैं अभी बनाने वाला हूँ वो मैं यहाँ पर बनाता हूँ और मैं इसको वॉइड रखूँगा क्योंकि ये एरे को सिंपली अपडेट करेगा। ये बिल्कुल भी एरे को कुछ ऐसा नहीं करेगा एरे के साथ कि नया एरे रिटर्न कर रहा है या नई वैल्यू रिटर्न कर रहा है। ये यहाँ पर जो एंड इंसर्शन है ये सिंपली इंसर्ट कर देगा। लेकिन यहाँ पर मैं एक इंटीजर रिटर्न कर लूँगा जो कि बताएगा कि जो इंसर्शन हुई है वो सक्सेसफुल हुई कि नहीं हुई, क्योंकि यहाँ पर मैं जो पहली कंडीशन लिखने वाला हूँ कि भाई देखो अगर मैं यहाँ पर ज़रा इसको इस तरह से लिख लेता हूँ, ये इंट ए आर आर मेरा एक एरे होगा और यहाँ पर इंट साइज़ होगा। एक शॉर्टकट मारता हूँ, ऑल्ट दबाता हूँ अपने कीबोर्ड में और क्लिक करता हूँ ये सारी जगह पर, और यहाँ पर मैं इंट स्पेस दे देता हूँ, तो इंट एलिमेंट ये हो गया, इंट कैपेसिटी हो गई, इंट इंडेक्स ये हो गई। अब यहाँ पर मैं क्या कहूँगा कि देखो भाई ऐसा है कि अगर, अगर आपके एरे में जगह है ही नहीं तब आप क्या कर सकते हो। अगर आपका जो पूरा एरे है वो भरा हुआ है, यानी कि जो आपका साइज़ है वो ग्रेटर देन और इक्वल टू कैपेसिटी है, तो, तो मैं और नहीं ले सकता ना इसके अंदर। अगर आपके टैंकर में सौ लीटर पानी आता है और सौ लीटर भरा हुआ है तो उसमें एक सौ एक लीटर तो जितना भी रोल है उसको पानी नहीं मिलेगा ना अंदर आने के लिए। सो भाई कैपेसिटी उतनी है तो फिर अब मान लो आप लोग जो है जा रहे हो स्कूल और आपका उस दिन एग्ज़ाम है और ऑटो पूरा फुल है, तो ऑटो वाले से आप कहते हो भैया प्लीज़ एग्ज़ाम में छूट जाएगा मुझे अंदर ले लो, कहेगा भाई कहाँ लूँ मैं अंदर, कंधे में लेके जाऊँगा तुमको, तो मतलब जगह ही नहीं है जब कैपेसिटी, तो आपको यहाँ पर रिटर्न करना पड़ेगा माइनस वन। और मैं यहाँ पर माइनस वन एक ऐसी चीज़ का संकेत ले रहा हूँ कि भाई देखो ऐसा है कि अगर आप माइनस वन रिटर्न करते हो तो हमारा यहाँ पर इंसर्शन जो है वो सक्सेसफुल नहीं हो पाया, ठीक है। अब ये मैं करूँगा, इंसर्शन सक्सेसफुल यहाँ पर नहीं हो पाया। अब अगर ये रिटर्न नहीं हुआ यहाँ पर, इसका मतलब क्या हुआ, मैं यहाँ पर अपनी वन नोट नोटबुक में आता हूँ और आप लोग को बताता हूँ। मान लो ये सात आठ बारह सत्ताईस और एट्टी एट का एरे है, ठीक है, और इसके आगे बहुत सारी जगह है, मान लो बहुत सारी जगह है इसके आगे, ठीक है। तो सात आठ बारह, अब यहाँ पर जो मेरी इंडेक्स है, यहाँ पर मेरी इंडेक्स कितनी है अगर मैं आप लोगों को दिखाऊँ तो मेरी index is equal to three है, ठीक है। तो मैं थर्ड इंडेक्स पर स्टोर करना चाहता हूँ। जब मैं थर्ड इंडेक्स पर स्टोर करना चाहता हूँ तो इंडेक्स से लेकर साइज तक, यानी कि इंडेक्स से लेकर पूरा एंड तक मैं क्या करूँगा, एलिमेंट्स को खिसकाऊंगा। तो उसके लिए एक फॉर लूप चलेगा, ठीक है। फॉर लूप चलेगा, कहाँ से चलेगा वो, int I is equal to कहाँ से चलेगा, वो चलेगा int I is equal to आपकी जो इंडेक्स है वहाँ से चलेगा, क्योंकि आप इंडेक्स के साथ भी वैसा करना चाहोगे। इनफैक्ट वो जो लूप है वो उल्टा चलाएं तो सही रहेगा, क्योंकि मैं यहाँ पर क्या करना चाहता हूँ, जो मेरा लास्ट वाला एलिमेंट है उसको एक कदम आगे खिसकाना चाहता हूँ। तो यहाँ पर अगर मेरे एरे का साइज़ पाँच है तो वो यानी कि चार इंडेक्स जो है उसको खिसकाना पड़ेगा मुझे, ठीक है। तो अगर मैं इस फॉर लूप को चलाता हूँ कुछ I is equal to size से, अब यहाँ पे साइज़ कितना है वन टू सिक्स एट। एक काम करता हूँ मैं यहाँ पर ये जो एरे है ना मेरा वन टू सिक्स एट, इस एरे को मैं बिल्कुल ये ले लेता हूँ seven eight twelve twenty seven eighty eight.
Seven eight twelve twenty seven eighty eight, seven eight twelve twenty seven और एट्टी एट, ये मैंने एरे जो है ले लिया, seven eight twelve twenty seven और एट्टी एट, ठीक है। सो यहाँ पर ये एरे जो है इसमें मुझे इंसर्ट करना है एट इंडेक्स नंबर थ्री, ठीक है। तो मैं क्या चाहूँगा कि जो 88 वाला एरे है वो एक कदम आगे चले जाए। तो अगर मैं यहाँ से गिनती करना स्टार्ट करूँगा ज़ीरो वन टू थ्री फोर, तो यहाँ पर साइज़ अभी मेरा पाँच हो गया तो मैं पाँच कर दूंगा। तो मैं क्या करूँगा, साइज़ माइनस वन से स्टार्ट करूँगा। तो मैं कहूँगा आई की वैल्यू साइज़ माइनस वन कर दो, और मैं कहूँगा कि जो मेरा ए आर आर आई है वो खिसक जाए A R R I plus one में, ठीक है। तो A R R I plus one is equal to A R R I करना पड़ेगा मुझे, और यहाँ पर मुझे करना पड़ेगा ए आर आर आई, यानी कि मैं चाहता हूँ कि जो 88 है, यानी कि मैं I is equal to size minus one से स्टार्ट कर रहा हूँ, साइज़ मेरा पाँच है, यानी कि मैं चार से स्टार्ट कर रहा हूँ, तो ज़ीरो वन टू थ्री फोर। मैं चाहता हूँ कि जो फोर वाले इंडेक्स है वो आगे चला जाए, क्योंकि आगे तो स्पेस है ना एरे में, अगर स्पेस नहीं होती तो ये चीज़ रिटर्न कर देती इसको। तो 88 खिसक के आगे बढ़ जाएगा। फिर मैं यही काम 27 के लिए करूँगा, यही काम मैं 12 के लिए करूँगा, और मैं कब तक करता रहूँगा ये काम, जब तक मेरी जो इंडेक्स है जहाँ पर मैं इंसर्ट करना चाहता हूँ ज़ीरो वन टू थ्री, मैं तो यहाँ पर इंसर्ट करना चाहता हूँ जब तक ये ना खिसक जाए। अब जैसे ही मेरी इंडेक्स खिसकेगी तो मैं यहाँ पर I is greater than equal to index करूँगा, I is greater than equal to index. जैसे ही इंडेक्स तक ही आएगा मैं खिसकाना बंद कर दूंगा। और फाइनली मैं क्या करूंगा, मैं कहूँगा अब ए इंडेक्स की जगह उस एलिमेंट को डाल दो। क्या करो, अब ए इंडेक्स की जगह उस एलिमेंट को डाल दो, और उसी के साथ साथ मैं ए आर आर लिखता हूँ यहाँ पर, और उसी के साथ साथ रिटर्न कर दो, इंडेक्स रिटर्न कर दो, या तो रिटर्न वन कर दो, वन फॉर सक्सेस, ठीक है कि भाई हो गया आपका जो एरे था उसको हमने सक्सेसफुली उसके अंदर इंसर्शन कर दिया है, ठीक है। तो ज़ीरो वन टू थ्री, मैं अगर थ्री पे इंसर्शन करना चाहता हूँ तो यहाँ पर मैं देखना चाहूँगा फोर्टी फाइव को ट्वेंटी सेवन और एटी एट आगे होंगे, ठीक है। सो अब मैं यहाँ पर क्या करूँगा, जो साइज़ है उसको भी प्लस कर दूंगा। तो मैं यहाँ पर size plus equals to one करूँगा, क्योंकि यार साइज़ बढ़ गया है अभी इसका। पहले इसमें पाँच एलिमेंट्स हुआ करते थे, अब इसमें छः एलिमेंट्स हुआ करते हैं, ठीक है। तो इंसर्ट करने के बाद मैं यहाँ पर साइज़ को भी बढ़ा दूंगा, और साइज़ को बढ़ाने के बाद मैं डिस्प्ले को रन करूँगा, और डिस्प्ले को रन करने के बाद मैं देखता हूँ मेरा एरे जो है इंसर्शन के बाद कैसा दिखता है। और यहाँ पर आ गई है कोई problem, one two seven one two six और सेवेंटी एट। ओके, सो मैंने यहाँ पर जो है seven eight twelve twenty seven लिखा है। I think I am making some mistake somewhere, कहीं ना कहीं मैं कोई गलती कर रहा हूँ और मैं उसको स्पॉट करता हूँ। ओके, एक जो गलती मैं कर रहा हूँ यहाँ पर मुझे आई माइनस माइनस करना चाहिए, मैंने आई प्लस प्लस कर दिया था। तो अब इसको ज़रा रन करके देखते हैं, और यहाँ पर देखो कि हमारा जो एलिमेंट था वो इंसर्ट हो चुका है। तो यहाँ पर देखो seven eight twelve twenty seven eighty eight था पहले, अब सेवन एट ट्वेल्व के बाद फोर्टी फाइव आ गया, यानी कि इंडेक्स नंबर थ्री पर हमारे पास फोर्टी फाइव आ गया है। तो जो इंसर्शन हमने अभी देखा था उसका कोड यहाँ पर है, ये ट्रैवर्सल का कोड है, ठीक है, और यहाँ पर ये इंसर्शन का कोड है। तो मैं यहाँ पर इसको ट्रैवर्सल लिख देता हूँ, कोड फॉर ट्रैवर्सल लिख देता हूँ।
और इसको लिख देता हूँ कोड फॉर इंसर्शन, ठीक है। अब कभी-कभी क्या होता है कि जब आप इंसर्ट कर रहे हो एरे के अंदर, तब आपको एक सॉर्टेड एरे में इंसर्ट करना पड़ता है। जैसे कि मैं आप लोगों को बताता हूँ, वन टू थ्री फोर है, मान लो one two three four five, sixty seven eight eight nine ये है, और आपको इसमें ट्वेंटी इंसर्ट करना है। तो अगर इस एरे को हमें सॉर्टेड रखना है तो क्या करना होगा, हमें ट्वेंटी कहाँ इंसर्ट करना पड़ेगा, ट्वेंटी हमको इंसर्ट करना पड़ेगा यहाँ पर, ठीक है, फाइव के बाद। तो उस केस में आप लोगों को क्या करना पड़ेगा, उस केस में आप लोगों को इंसर्ट करने की इंडेक्स खोजनी पड़ेगी, उसके बाद इंसर्ट करना पड़ेगा। अब आप ये जो इंडेक्स है इसको बाइनरी सर्च से भी सर्च करके उसके बाद खिसका सकते हैं सारे एलिमेंट्स को आगे और फिर यहाँ पर इंसर्ट कर सकते हैं। तो इस प्रॉब्लम के बहुत सारे वेरिएशंस आपको देखने को मिल जाएंगे मार्केट में, ठीक है। सो अब इनको सॉल्व करने का क्या एफिशिएंट तरीका है, ये सब बातें जो है आप लोग बाद में सोचना। इस तरह की बहुत मॉडिफाइड प्रॉब्लम्स आप लोगों को मिल जाएंगी, वो सब आप कर पाओगे। ये था हमारा जो सादा इंसर्शन होता है, ठीक है। अब यहाँ पर ये हमारा बेसिक इंसर्शन था एरे के अंदर, और ये हमारा जो है वो ट्रैवर्सल था एरे के अंदर। I hope कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा। डिस्प्ले फंक्शन मैंने लिखा एरे को दिखाने के लिए, एरे को शो करने के लिए कि given an array, given the size, आप लोग को उसके सारे एलिमेंट्स को प्रिंट कराने हैं। तो यहाँ पर जो है एरे के एलिमेंट्स को मैंने प्रिंट करा दिया। अब मान लो मैं इंडेक्स नंबर वन पे इंसर्ट करना चाहता हूँ, यानी कि मैं सात पैंतालीस देखना चाहता हूँ और उसके बाद आठ देखना चाहता हूँ, तो यार ये भी मैं कर सकता हूँ। तो देख लो सात पैंतालीस, आठ बारह, सत्ताईस और एट्टी एट, ठीक है। अब आप यहाँ पर एक काम करना, आप लोगों के लिए क्विज़ है, और क्विज़ ये है कि आपको इस कोड को मॉडिफाई करना है सच that आप ये भी बताओ कि इंसर्शन सक्सेसफुल हो पाया या नहीं हो पाया। अगर इंसर्शन सक्सेसफुल हो पाया तब आपको एरे डिस्प्ले करना है, वरना आपको एरे डिस्प्ले नहीं करना है। तो ये कोड मैं आपको देता हूँ एज अ चैलेंज कि आप लोग इसको इम्प्लीमेंट करके दिखाओ मुझे कि अगर इंसर्शन सक्सेसफुल होता है तब जाके आप क्या करोगे कि प्रिंट करोगे एरे को, नए एरे को, मॉडिफाइड एरे को, वरना आप कह दोगे कि भाई इंसर्शन फेल्ड और बस इतना लिख देना आप लोग और उतने से हो जाएगा। I hope कि आप लोग को यहाँ पर समझ में आ गया होगा जो चीज़ मैंने यहाँ पर आप लोगों को समझाने की कोशिश करी है। सो गाइस I hope कि आप लोगों के लिए कोर्स जो है बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रह रहा होगा। काफ़ी लोगों ने प्लेलिस्ट को एक्सेस कर लिया है, I am so happy to see that. और आप में से कई लोगों ने नोट्स भी डाउनलोड किए, उसकी भी बहुत ज़्यादा खुशी हो रही है कि यार मैं कोई चीज़ अगर बना रहा हूँ तो आप लोगों को यार उसको डाउनलोड तो करना है। आप लोग डाउनलोड करते हो, एक एक डाउनलोड की मुझे बहुत ज़्यादा खुशी होती है। तो सब लोग डाउनलोड करो यार, नोट्स मैंने आप लोगों के लिए लिखे हैं, इसको डाउनलोड करो, इसको पढ़ो, और कुछ भी अगर आप लोगों को इशू आएगा तो आप लोग जो है यहाँ पर वीडियो देख सकते हो। तो ऐसा नहीं है कि आपके पास सिर्फ वीडियो है या सिर्फ नोट्स हैं, आपके पास नोट्स भी हैं, आपके पास वीडियोज़ भी हैं, आपके पास प्रैक्टिस क्वेश्चंस भी कराता चलता हूँ मैं, और वन नोट नोटबुक भी मैंने अपलोड कर दी है। तो ऐसा भी नहीं है कि मैं सिर्फ आप लोगों को यहाँ पर करा रहा हूँ और जो है नोटबुक नहीं दे रहा हूँ। ये नोटबुक भी आप लोगों के पास उपलब्ध है, तो आप लोग इसका जो है पूरा फ़ायदा उठाएं और ये सारे के सारे क्वेश्चंस जो हैं ये आप लोगों को मिल जाने हैं। सो I hope कि आप लोगों को बहुत हेल्पफुल लग रहा होगा ये कोर्स। अगर आप लोगों को ये कोर्स हेल्पफुल लग रहा है, मैं चाहूँगा कि यार आप लोग प्लीज़ इसको शेयर करो अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप ग्रुप पे, और यार इंस्टाग्राम पे जितने लोगों ने भी शेयर किया कोर्स, स्क्रीनशॉट लेके इस प्लेलिस्ट का आ, सबसे पहले तो थैंक यू और दूसरी बात ये कि मैंने सबको मेंशन किया है एक एक को मेंशन किया अपनी स्टोरी में। सो, अगर आप लोग इंस्टाग्राम पे नहीं है तो मुझे फॉलो कर सकते हैं। नीचे मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में और उसी के साथ साथ पिन कमेंट में लिंक दिया हुआ है। सो, अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करना यार। Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.